तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप के ड्रेनेज पैटर्न जो कि रिवर्स फॉर्म करती हैं। तो कई टाइप के होते हैं, बट मेनली अपन लोग 4 या 5 के बारे में पढ़ते हैं, तो यहाँ पे 5 हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि बेसिकली ये मैंने नोट्स parmar Sir से बनाए हैं, बस अपना ये रिवीजन कर रहा हूँ और रिवीजन के वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूँ। अगर किसी की हेल्प हो जाए तो वो ये वीडियोस देख सकता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में ड्रेनेज पैटर्न्स के बारे में। तो जो ड्रेनेज पैटर्न्स होते हैं मेनली कई टाइप के होते हैं, उनमें से जो 5 अपन लोग पढ़ने वाले हैं वो एक डेंड्रिक, दूसरा रेडियल, तीसरा है ट्रेलिस, चौथा रेक्टेंगुलर और पांचवा है इरेगुलर। इरेगुलर बेसिकली आप समझ रहे होंगे कहीं से भी रिवर आ रही है, कहीं से भी जुड़ रही है, इसका कोई लॉजिक नहीं होता है, ठीक है ना। एकदम इरेगुलर, कोई रेगुलर चीज़ नहीं है। रेगुलर मीन्स होता है जब कोई चीज़ें रेगुलर एक टाइम में हो रही हो, एक चीज़ से हो रही हो, एक ढंग से हो रही हो। इरेगुलर मतलब होता है कहीं से भी आके जुड़ रही है। देख रहे हैं आप, ये रिवर यहाँ से आके जुड़ गई, एक ये पड़ी हुई है, एक ये पीछे आके जुड़ गई, तो ये रेगुलर होते हैं। एक होता है रेक्टेंगुलर। रेक्टेंगुलर में आपका होता है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल आपका जैसे चतुर्भुज होता है चार साइड का, ऐसे रेक्टेंगल होता है। उसमें आप ठीक से देखेंगे तो 90 का एंगल बनाते हैं। ठीक से देखिए, ये जो सारी की सारी रिवर्स हैं ये 90 का एंगल नहीं बना रही हैं। देखिए ये 90 का एंगल बना रही है, ये 90 का एंगल बना रही है, सारी की सारी रेक्टेंगुलर की तरह बहती हैं और ये एक 90 का एंगल बनाती हैं जब भी ये मुड़ती हैं। रेडियल आप ये समझिए कि जैसे कोई माउंटेन हो गया, कोई वोल्केनो हो गया, वहाँ से जो रिवर्स बह रही हैं और चारों दिशाओं में जा रही हैं, उनको बोलते हैं रेडियल ड्रेनेज पैटर्न। क्या बोलते हैं? Radial drainage pattern. ये सारे सिंबल हैं। डेंड्रिक के बारे में जान लीजिए, ये एकदम ब्रांच की तरह होता है। इसको याद करने के लिए डेंड्रिक से डंडी याद कर लो। डंडी क्यों याद कर लो? क्योंकि पेड़ के पास डंडी होती है और पेड़ मतलब ये ट्री लाइक ब्रांचेस होती हैं। जैसे आप ठीक से देखोगे ना तो सारी तरह से ब्रांचेस आ रही हैं और एक मेन स्ट्रीम में आके जुड़ रही हैं। अब ये जुड़ जाएगी और ये बाद में जाके अपना समुद्र में मिल जाएगी, चाहे अरेबियन सी में जाके मिले, चाहे अपनी बे ऑफ बंगाल में जाके मिले। तो ये हो जाएगा डेंड्रिक। देखो चारों तरफ से पेड़ की शाखाएँ ही तो हैं, ये छोटी छोटी शाखाएँ, और बाद में जाके मुड़ गई, अब बाद में जाके एक जगह मिल जाती हैं। एक मेन रिवर निकलती है और उससे साइड से छोटी छोटी रिवर्स आके मिल जाती हैं। जो आज अपन लोग पढ़ेंगे या फिर आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, मेनली जो 3 हिमालयन रिवर होती हैं, एक होती है आपकी गंगा, दूसरी होती है ब्रह्मपुत्र, तीसरी होती है इंडस। वो तीनों के तीनों ये डेंड्रिक वाला ही ड्रेनेज पैटर्न बनाती हैं। तो अगर हिमालयन रिवर सिस्टम पढ़ोगे तो मोस्टली आपको लगेगा यही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ड्रेनेज पैटर्न है ना हिमालयन वाला, उसमें सिर्फ यही वाला अपन को देखने को मिलता है, डेंड्रिक वाला, ठीक है। फिर ट्रेलिस होता है, ठीक से अगर देखेंगे तो ये भी रिवर कहीं से भी आके जोड़ गई है, बट मेन चीज़ ये है कि ये भी हल्का सा आप देखोगे तो राइट एंगल 90 का एंगल बना रही है। जैसे ये सीधी यहाँ से आई और ये यहाँ से आके एकदम सीधा जुड़ गई, टेढ़ी आके नहीं जुड़ रही है, देख रहे हो ना। टेढ़ी मतलब होता है बिल्कुल भी एक कर्व नहीं है, सीधी आके जुड़ गई है। अब ये सीधी आके जुड़ गई है तो ये भी तो 90 का एंगल बना रही है, बट ये परफेक्ट नहीं बना रही है, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हो ये परफेक्ट 90 का एंगल बना रही है, कहीं से भी आके नहीं जुड़ रही है। ये एक मेन स्ट्रीम रिवर जा रही है और साइड साइड से आके रिवर्स जोड़ रही है 90 एंगल पे। यहाँ पे कोई मेन स्ट्रीम रिवर नहीं है, आप समझ रहे हो ना। यहाँ पे कोई सीधी रिवर तो है नहीं, सारी टेढ़ी मेढ़ी जोड़ नहीं है, तो रेक्टेंगुलर हो गया। इसे रेगुलर इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि ये रेक्टेंगुलर है और इसमें 90 90 का एंगल बन रहा है। अगर इसमें 90 90 का एंगल बनता तो ये रेक्टेंगुलर हो जाता, या फिर इसमें 90 का एंगल नहीं बनता तो ये इरेगुलर हो जाता, ठीक है।
और ये ट्रेलिस है सीधा मेन स्ट्रीम रिवर, और साइड साइड से यहाँ पे रिवर छोड़ रही है। अब डेंड्रिटिक ड्रेनेज पैटर्न, तो उसके बारे में ये देख लो, जैसा कि आपको बताया था ऐसे दिखता है ट्री की ब्रांचेस की तरह, यही है ना पहला वाला, देखो सेम वैसे लगा है, वही चीज़ है। ये कहाँ फॉर्म होती है, जहाँ पे यूनिफॉर्म रॉक स्ट्रक्चर होता है और जेंटल स्लोप। स्लोप मतलब समझते होंगे, थोड़ा सा स्लोप जानते होंगे आप, इतना तो बेसिक समझ पा रहे हो। स्लोप बेसिकली वो होता है जब कोई ढलान होती है, ढलान को स्लोप बोलते हैं। तो ढलान होगी तभी तो रिवर एक सीधे वे में चलती ही चली आएगी ना। और एग्जाम्पल जो आपको बताया था गंगा, इंडस, ब्रह्मपुत्र, ये तीन मेजर रिवर सिस्टम हैं हिमालयन रिवर के, इनके बारे में अपन लोग जरूर पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आता है ट्रेलिस ड्रेनेज पैटर्न। ट्रेलिस के बारे में अपन क्या देखे थे, जो शॉर्ट राइट एंगल ट्रिब्यूटरीज बनाती हैं। ट्रेलिस देख रहा हो, ये वाला आपको लग नहीं रहा है छोटे छोटे राइट एंगल बना रहे हैं, सेम चीज़ अभी आपको बताए थे, तो इन्हीं को ट्रेलिस बोलते हैं। ये कहाँ बनते हैं, फोल्डेड माउंटेन्स के एरिया पे और अल्टरनेटली हार्ड और सॉफ्ट रॉक के पास। जहाँ पे हार्ड या सॉफ्ट रॉक्स होती है वहाँ पे बनते हैं, या फिर फोल्डेड माउंटेन। फोल्डेड माउंटेन जैसे कि आपका हिमालय है ना, वो भी फोल्डेड माउंटेन है। जब दो चट्टानें आके मिल जाती हैं बहुत दूर दूर से और एक चट्टान दूसरी चट्टान के ऊपर आके चढ़ जाती है तो उसे बोलते हैं फोल्डेड माउंटेन। तो एग्जाम्पल इसके याद कर लेना, गोदावरी, महानदी, नर्मदा। और जब अपन लोग इन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे ना तो आपको वैसे ही समझ में आ जाएगा ये ड्रेनेज कौन सा पैटर्न फॉलो कर रही है, है ना। फिर आपको ये ट्रेलिस, रेडियल, ये सब याद नहीं करना पड़ेगा। रेडियल वाला देखिए, rivers flowing outward from a central point. सीधा देखना, ये सेंट्रल पॉइंट नहीं है, ये वॉल्केनो नहीं देख रहे हो आप, एकदम सेंटर से सारी रिवर चारों तरफ जा रही हैं, तो यही तो हो गया, इसी को तो अपन रेडियल बोल रहे हैं, बोल रहे हैं नहीं बोल रहे हैं। और एक सेंटर पॉइंट से बहुत चारों तरफ रिवर्स बह रही हैं, उसको बोलते हैं क्या, रेडियल ड्रेनेज पैटर्न। और ये कहाँ बनती है, वॉल्केनिक कोन्स पे या फिर डोम्स या फिर पीक। पीक मतलब ऊंचाई होगी, डोम्स मतलब भी वही होता है, और वॉल्केनिक कोन्स मतलब जैसे आपको पता है वॉल्केनो जो होते हैं वो छोटे होते हैं। आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है कि आप बताएंगे कि सबसे बड़ा वॉल्केनो अपने सोलर सिस्टम में कहाँ पे है, कमेंट कर दीजिएगा अगर आपको पता है तो। एग्जाम्पल देख लीजिए, अमरकंटक प्लेट्यू है जो आपका, वहाँ से नर्मदा, सोन और महानदी निकलती है, ठीक है। रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न जो कि 90 का एंगल बनाते हैं, सेम चीज़ आपको भी बताए थे। तो ये फॉल्टेड जॉइंट्स मतलब जहाँ पे रॉक्स थोड़ी टूटी हुई या जॉइंट होती है तो वहाँ पे ये ऐसा जो ड्रेनेज पैटर्न है वो दिखता है। Angle bands forming a grid like pattern, जैसे राइट एंगल आपको बताया था ना 90 डिग्री का जो बनता है, लगभग 90 डिग्री का, वैसे तो इसमें शार्प 90 डिग्री बनता है। अच्छा, वो कौन सा पैटर्न है जिसमें लगभग 90 डिग्री बनता है? ये ट्रेलिस देख रहे हो, ट्रेलिस इसमें लगभग एकदम क्लियर तो बन नहीं रहा है, बट इसमें क्लियर बनना है, तो जिसमें क्लियर बन रहा है वो है रेक्टेंगुलर, और जिसमें लग रहा है कि जैसे देखो 90 डिग्री बना रही है ट्रेलिस है, ठीक है। उसके बाद हाँ, तो रेक्टेंगुलर ड्रेनेज पैटर्न में ये भी याद रखना कि जो दो रिवर्स हैं, एक चंबल एक बेतवा, मतलब है तो बहुत सारी, अपन तो एग्जाम्पल याद कर लेंगे, आपको अपन लोग को हर सारी चीज़ें याद नहीं करनी क्योंकि रिवर्स तो बहुत सारी है, छोटी मोटी बहुत बड़ी, बट अपन लोग मेन उन रिवर्स के बारे में पढ़ेंगे जिनसे UPSC, SSC, CSE, bank, railway, ये सब लोग क्वेश्चन पूछते हैं। सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न क्या होता है? सेंट्रीपिटल जो रेडियल था आपका, रेडियल देखो जैसे रेडियल है, रेडियल में ऊपर से सारी रिवर नीचे निकल रही हैं, है ना। और जो अभी आपको सेंट्रीपिटल बताया उसमें सारी की सारी रिवर एक गड्ढे में जाकर चली जाएंगी। गॉर्ज, गॉर्ज मतलब होता है गड्ढा। जब सारी की सारी रिवर एक गड्ढे में चली जाएंगी तो उसको बोलते हैं अपन ये क्या बोलते हैं? सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न। ये लिखा है ना अपोजिट ऑफ रेडियल, इसी को बोलते हैं, ठीक है। Converging towards a central basin, वही चीज़ मैंने अभी आपको बताई थी। डिप्रेशन, डिप्रेशन मतलब होता है गड्ढे बहुत ज़्यादा क्रिएट सी, वही चीज़ है। ड्रेनिंग इनटू लोकटक लेक, तो सेंट्रीपिटल ड्रेनेज पैटर्न का आप एग्जाम्पल याद कर लेना, लोकटक लेक, ठीक है। एनुलर ड्रेनेज पैटर्न क्या होता है? तो एनुलर ड्रेनेज पैटर्न होता है जब सारी रिवर एक साइड से आती हैं, चारों तरफ से आती हैं और एक सर्किल वाला पैटर्न बन जाता है। ये देख रहे हो, ये सर्किल यहाँ से रिवर आई, यहाँ से रिवर आई, साइड से रिवर जुड़ी है, सारे का सारा इन्होंने क्या बना दिया, एक सर्कुलर ड्रेनेज पैटर्न बना दिया। इसी को अपन क्या बोलते हैं, सर्कुलर ड्रेनेज रिवर पैटर्न। तो अपन ने अभी 5 या 6 तरह के ड्रेनेज पैटर्न देख लिए हैं इतने, ठीक है। अगली वीडियो में आप लोग एकदम बेसिक्स जानेंगे हिमालयन रिवर का बेसिक्स, एकदम हिमालयन रिवर का जो बेसिक होता है ना वो क्या होता है। जैसे देख रहे हो इनकी ये सारे के सारे आप याद कर लेना, इनको नोट्स में लिख लेना। पैरेलल क्या होते हैं, एनुलर क्या होते हैं, सेंट्रीपिटल के कुछ एग्जाम्पल दिए, लोकटक, रेक्टेंगुलर, रेडियल, ट्रेलिस और डेंड्रिक, ये सारा का सारा पढ़ लेना। मोस्ट कॉमन डेंड्रिक है, क्यों ये गंगा में दिखता है। डेंड्रिक के अपन तीन देख रहे हो ना, ये तीनों के तीनों हिमालयन रिवर बहुत बड़ी हैं और तीनों के तीनों एक ही चीज़ फॉलो कर रही हैं, तो डेंड्रिक वाला है ना बहुत कॉमन है, बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाता है, ठीक है। तो अगली वीडियो में अपन ये देखेंगे types of river system in India, उसमें हिमालयन रिवर सिस्टम के बारे में पूरा पढ़ेंगे और उसके बाद अपन मेन रिवर स्टार्ट करेंगे, ब्रह्मपुत्र, गंगा और इंडस।